तो गाइज एंड्रॉइड स्टूडियो पे जाने से पहले एक चीज़ और, हमारे इसमें क्या इंप्लीमेंट करना है, क्योंकि मुझे इसमें लाइफ साइकिल में इंप्लीमेंटेशन करनी है इसकी, ठीक है। तो मुझे इसकी क्या करनी पड़ेगी गाइज, डिपेंडेंसीज भी ऐड करनी पड़ेंगी हमारे व्यू मॉडल की, जो हमारा ये क्या है एक कंपोनेंट, क्योंकि गाइज ये क्या है हमारी Life Cycle Components की डॉक्यूमेंटेशन में आता है। ओके, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, आप सिंपल क्या कर सकते हो, इसे सर्च कर सकते हो online, simple Android life adding life cycle components, तो आपका ये डॉक्यूमेंटेशन खुल के आ जाएगी गाइस। इसमें अलग-अलग हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन है, इसमें हमारे पास किसकी है, कोटलिन की भी है, एंड फिर किसकी आ गई हमारे पास जावा की आ गई। अगर आप इसमें देखोगे तो गाइस यहाँ पे क्या इंप्लीमेंटेशन है, एक तो व्यू मॉडल, एक लाइव डेटा। तो मुझे कौन सी करनी है, लाइव डेटा और व्यू मॉडल दोनों का चाहिए मुझे। क्यों? क्योंकि मुझे जो व्यूज हैं वो भी शो करवाना है, जो अपडेशन होगा। तो बेसिकली इसमें क्या है कि लाइव डेटा जो ऑब्जर्व करेगा और व्यू मॉडल जो उसे शो करवाएगा यूआई में, जो पॉपुलेट करवाएगा। तो मुझे दोनों की जरूरत है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे गाइस, ये कॉपी करेंगे हम कौन कौन सा, जो हमारी फर्स्ट है इंप्लीमेंटेशन किसकी, व्यू मॉडल की और लाइव डेटा की। और एक चीज और गाइस, ये भी कॉपी करना ऊपर से, क्योंकि इसमें क्या है वर्जन लिखे हुए हैं। ओके, दो चीजें तो हमें ये कॉपी करनी है गाइस, और इसमें एक और चीज कॉपी करनी है, वो क्या है, हमारी एनोटेशन हमें करनी है कॉपी। तो हमारी एनोटेशन कौन सी आ गई, ये वाली आ चुकी है गाइस, अगर आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सिंपल यहाँ पे क्या है, इस वाले कंपाइलर वर्जन को भी हमें क्या करना है, कॉपी करना है। ओके, बाकी हमें नहीं करनी है। और किसी का अगर गाइस पुराना वर्जन है तो आप नीचे यहाँ पे फाइंड कर सकते हो, इसमें पुराने वर्जन के भी सारी डिपेंडेंसीज गिवन है, तो इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए आपको। ओके एंड गाइस मैं ऐसा करता हूँ, इसका भी क्या कहते हैं लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप इसमें सिंपल क्या कर सकते हो, लिंक से भी खोल सकते हो अगर किसी को प्रॉब्लम हो रही हो तो कोई इशू नहीं है। तो इसका भी लिंक क्या है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो अब गाइस ये क्या कर लेते हैं, जो डिपेंडेंसी है इसको क्या कर लेता हूँ मैं, सिंपल यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और किस में कर लेते हैं, अपने डिपेंडेंसीज में ऐड कर लेते हैं, किसमें, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में, ताकि हम इसका यूज कर सकें। सो गाइस हम आ गए हैं अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में एंड यहाँ पे बेसिकली गाइस मैं हमेशा डिपेंडेंसीज, होपफुली अब तक आप लोगों को सबको पता होगा डिपेंडेंसीज कहाँ ऐड करनी है हमारे अपने बिल्ड ग्रेडल में। ओके, तो यहाँ पे ऑलरेडी हमारी कौन-कौन सी रूम की ऑलरेडी रिटर्न है, रूम के नीचे कर लेते हैं गाइस, ताकि हमारा एक डिफरेंस रहे कि कौन सी चीज़ कहाँ पे है। एंड सिंपल इसे क्या कर दूंगा, कॉपी पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पे हमारी क्या आ गई, एक लाइफ साइकिल वर्जन आ गया और ये व्यू मॉडल और लाइव डेटा आ गया, राइट। और एनोटेशन और यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ गाइस, ताकि कंफ्यूजन ना हो। एंड बेसिकली गाइस आपको कहाँ कॉपी पेस्ट करना है, इसके नीचे एनोटेशन भी इसकी कॉपी पेस्ट कर देनी है, ओके, लाइफ साइकिल की। अब गाइस यहाँ पे हमारी डेफिनेशन जो आर्किटेक्चर वर्जन है इसकी जरूरत नहीं है, तो सिंपल इसे क्या कर दूंगा मैं, डिलीट कर दूंगा। यहाँ पे इसकी हमारी जरूरत नहीं पड़ी है।
तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा सब कुछ डिपेंडेंसीज आ गई हैं। तो आप सिंपल क्या कर दोगे, यहाँ पे सिंक कर दोगे। एंड इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना, जब नेट कनेक्टेड हो आपका, जब सिंक करो, क्योंकि कई बार ऐसी होती है फाइल्स डाउनलोड होनी होती हैं, तो यहाँ पे कुछ लोगों की क्या आ जाती है, एरर आ जाती है इस वजह से। तो गाइस सिंक करने से पहले हमेशा ध्यान रखना इस चीज़ का। एंड अब क्या कर लेते हैं गाइस, सिंक कर लेते हैं। उसके बाद किस पे चलेंगे, इंप्लीमेंटेशन पे चलेंगे। तो गाइस यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, सिंक हो चुका है। मैंने यहाँ पे सिंक कर चुका हूँ, राइट। तो इसे क्या कर देता हूँ, ग्रेडर को सिंपल बंद कर देते हैं गाइस। जब आप इसे सिंक कर लो, यहाँ पे डाउनलोड कर ले गए लाइब्रेरीज को, आप सिंपल इसे बंद कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। एंड uh, सबसे पहले अब गाइस हमें क्या करना है, इंप्लीमेंट करना है अपना लाइव डेटा। तो आप कहाँ से लाइव डेटा इंप्लीमेंट करोगे, तो गाइस अगर आपको याद हो, ये जो हमारा टास्क डाओ, जो डेटाबेस में यहाँ पे हमारे डेटाबेस में टास्क डाओ था, राइट। टास्क डाओ में हमारे क्या थे, सारे मेथड्स लिखे हुए थे, क्वेरी के, इंसर्ट के, अपडेट के, डिलीट के, राइट। और जो हम आईडी के हिसाब से लोड कर रहे थे, पॉपुलेट कर रहे थे, उसके लिए एक अलग क्वेरी मेथड लिखा था हमने आईडी के लिए, ओके। तो गाइस ये सारे तो हमारे जो थे मेथड्स थे। अब मुझे किस पे ये लॉजिक थोड़ा सा मैंने इसीलिए आपको स्टार्टिंग में बताया था गाइस, आपको अगर सोचना हो कि मुझे कहाँ इंप्लीमेंट करना है लाइव डेटा अपना, तो लाइव डेटा कहाँ इंप्लीमेंट करोगे गाइस, जो यूआई को पॉपुलेट कर रहा है वहीं तो करना है हमें, कि मुझे दिखाना है कि जो यूआई है हमारी वहां पे अगर कोई चेंजेस हो हमारे होम स्क्रीन पे, जो हमारा मेन स्क्रीन है, जो मेन एक्टिविटी है, उस पे अगर हमारे जो टास्क है उस पे कोई भी चेंज होता है तो मुझे एकदम अपने ऐप में रिफ्लेक्ट करवाना है उसे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, लाइव डेटा। अभी तक हम क्या यूज कर रहे थे गाइस, एग्जीक्यूटर्स यूज कर रहे थे, राइट। एंड एग्जीक्यूटर्स में भी वो तो रन कर रहे थे, एक तो उसका, अब हम क्या कर रहे थे एग्जीक्यूटर्स में दो पार्ट में डिवाइड कर रहे थे गाइस, एक था लॉजिक का, एक यूआई का। अब यूआई का, क्योंकि अब मैं कह रहा हूँ कि यूआई में हम डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, पॉपुलेट करवा सकते हैं इसमें। तो कैसे इंप्लीमेंट करेंगे गाइस, बहुत ही इजी प्रोसेस है और सिंपल। मुझे क्या करना है इसमें, जो हमारी लिस्ट है यहाँ पे, जो हमने मेथड जो है task all load all task था गाइस, राइट, ये वाला जो हमारा मेथड था ये बेसिकली क्या कर रहा था, ये हमारे सारे जितने टास्क थे वो लोड कर रहा था, किसमें, हमारी जो यूआई है उसमें लोड कर रहा है, राइट। तो इस वाले टास्क को अगर मैं रैप कर दूं लाइव डेटा के अराउंड, तो यहाँ पे आप देखोगे जैसे मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ लाइव डेटा, राइट, तो मेरा क्या आ गया, यहाँ पे लाइव डेटा आ चुका है गाइस। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे क्या आ रहा है, लाइफ साइकिल इवेंट है ये। तो यहाँ पे मैंने इसे दे दिया और इसे रैप कैसे करेंगे, सिंपल एंगल ब्रैकेट से। आप इसे एंगल ब्रैकेट यहाँ पे दे दोगे तो हमारा क्या हो गया, रैप हो चुका है। अब गाइस यहाँ पे अगर इस टाइम पे, इस टाइम पे अगर आप इसे रन करने की कोशिश करोगे, जैसे अगर मैंने इसे यहाँ पे रन करने, बिल्ड करने की कोशिश करी गाइस, तो यहाँ पे क्या आएगी, मेरी एक कंपाइल टाइम एरर आएगी। जैसा आप यहाँ पे देख रहे हो क्या आ रही है, कंपाइल टाइम एरर आ रही है। क्यों? क्योंकि ये क्या कह रहा है, इससे अननोन है कि यहाँ पे हो क्या रहा है। तो ऐसा क्यों गाइस, जो अगर आपको याद हो तो हमारी जो मेन एक्टिविटी है उसमें हमारा ऑलरेडी यहाँ पे लोड ऑल टास्क था। तो जो लोड ऑल टास्क है यहाँ पे गाइस अगर आप देखो, यहाँ पे अगर आप इसको कहोगे तो ये क्या कह रहा है कि जो हम रिटर्न टाइप दे रहे थे लोड ऑल टास्क का डेटा टाइप, वो क्या हो चुका है, अब यहाँ पे चेंज हो चुका है। जो टास्क डाओ था पहले क्या था, खाली लिस्ट लिस्ट टाइप का हमारा डेटा जा रहा था, अब किस टाइप का जा रहा है, लाइव डेटा टाइप का जा रहा है। तो हमें यहाँ पे भी क्या करना पड़ेगा गाइस, रैप करना पड़ेगा इसे। तो वही काम जो हमने वहां किया था गाइस यहाँ पे भी कर देते हैं। क्या कर देते हैं, इसे लाइव डेटा में रैप कर देते हैं बेसिकली। तो यहाँ पे क्या आ गया मेरा लाइव डेटा, एंड यहाँ पे लाइव डेटा को मैंने इसे रैप कर देता हूँ एंगल ब्रैकेट्स का यूज करके। एंड सिंपल गाइस ये क्या हो गई, हमारी रैपिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो आप देख सकते हो हमारा यहाँ पे जो एरर थी गाइस वो क्या हो चुकी है, रिमूव हो चुकी है। एंड, uh, अगर आप यहाँ पे देखो गाइस एक यहाँ पे नई एरर हमारी क्रिएट हुई है। क्यों? क्योंकि ये क्या कह रहा है कि जो हमारा टास्क, uh, टास्क गिवन था वो लिस्ट टाइप का था, अब लेकिन हमें क्या मिल रहा है, लाइव डेटा मिल रहा है। तो इसकी अभी टेंशन मत लो गाइस, क्योंकि अभी ये सिर्फ क्या, अभी हम रिफैक्टरिंग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, रिफैक्टरिंग कर रहे हैं अपने कोड की। आप क्योंकि हम पूरा कॉन्सेप्ट ही अलग कर रहे हैं तो इसमें अभी थोड़ा सा क्या हो सकता है, प्रॉब्लम हो सकती है, एरर्स आ सकते हैं, बट कोई इशू नहीं है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इसे सॉल्व करते रहेंगे। अब गाइस इसमें एक चीज़ और, जो हमें यहाँ तक का लाइव डेटा हो गया है, इस चीज़ का एक बेनिफिट हमारा लाइव डेटा का और क्या है कि जैसे हम यहाँ पे क्या कर रहे थे गाइस, एग्जीक्यूटर्स यूज कर रहे थे, राइट, क्या करने के लिए, पॉपुलेट करने के लिए, राइट, कि ताकि हमारा थ्रेड रन हो, वो एक लॉजिक इंप्लीमेंट कर सके, ये सब कर, कर सके। लेकिन गाइस हमारा लाइव डेटा का एक बेनिफिट और क्या है कि जो लाइव डेटा होता है यहाँ पे हम एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूटर्स यूज कर रहे थे कि ताकि उसे बैकग्राउंड थ्रेड में रन करवा सके, राइट। लेकिन गाइस हमारा लाइव डेटा का क्या बेनिफिट होता है, जो हमारा लाइव डेटा होता है वो ऑटोमेटिकली हमारे बैकग्राउंड थ्रेड में ही रन होता है, मतलब मेन फ्रेम, मेन थ्रेड से अलग रन होता है। तो हमारा जो लाइव डेटा है मुझे एग्जीक्यूटर्स की यहाँ पे जरूरत नहीं है गाइस, ओके। तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, जितना भी हमारा ये वाला लॉजिक है कि कौन सा लॉग वाला से लेके और जो रन ऑन यूआई थ्रेड, क्योंकि जो हम पॉपुलेट कर रहे हैं अपने मेन यूआई थ्रेड को, इसको आप क्या कर सकते हो, सिंपल यहाँ पे इसका देख लो कि यहाँ पे रन यूआई थ्रेड हमारा कहाँ तक है, यहाँ तक का है। तो इस पूरे लॉजिक को क्या कर सकता हूँ मैं, सिंपल गाइस बाहर ले सकता हूँ एंड इसे आप कहाँ कर सकते हो, कॉपी पेस्ट कर सकते हो एग्जीक्यूटर के बाहर। और एग्जीक्यूटर वाला ये जो पूरा लॉजिक था मेरा कहाँ तक है गाइस, कर्ली ब्रेसेस का ध्यान रखना कि मेरे इसका एग्जीक्यूटर के कर्ली ब्रेसेस यहाँ तक है। तो मैं जो ऐप एग्जीक्यूटर है इसको क्या कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, ये मेरे अब किसी काम का नहीं है। अब गाइस यहाँ पे मैंने आपसे स्टार्टिंग में ही कहा था गाइस कि हम क्या करेंगे, ये वाले जो रन ऑन यूआई थ्रेड है और ये सारी चीजें हैं, ये क्या है, अभी टेम्पोरेरी बेसिस पे वर्क कर रहे हैं। हम अपने कोड को क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करते रहेंगे, जितने नए कंपोनेंट्स हम सीखते रहेंगे उन कंपोनेंट्स का यूज करके, राइट। तो यहाँ पे क्या करा गाइस, हमने एग्जीक्यूटर हटा दिया है। क्यों, मैं दोबारा एक बार रिपीट कर देता हूँ गाइस, क्योंकि यहाँ पे अब जो हमारा लाइव डेटा है वो ऑलरेडी मेन थ्रेड पे वर्क नहीं करता है। हम इसे क्या कर रहे हैं, ये ऑलरेडी एक दूसरे थ्रेड पे, बैकग्राउंड थ्रेड पे वर्क करता है लाइव डेटा, तो हमें इसके लिए एग्जीक्यूटर्स की जरूरत नहीं है। फर्स्ट पॉइंट तो गाइस ये हो गया। दूसरी चीज, एक चीज और, जो हमारा ये जो रन ऑन यूआई थ्रेड था, बेसिकली ये क्या कर रहा था गाइस, हमारा पॉपुलेट कर रहा था यूआई को, राइट। अब अगर इस सिचुएशन पे आप देखो गाइस, हम ऑलरेडी क्या यूज कर रहे हैं, लाइव डेटा का यूज कर रहे हैं पॉपुलेट करने के लिए। तो यहाँ पे गाइस जब हम ऑलरेडी बैकग्राउंड थ्रेड में से रन कर रहे हैं, राइट, तो हमारा अगर आप देखो ये टास्क में हमारे ऑलरेडी जो जितने भी टास्क, ये लोड ऑल टास्क वाला हमारा जो रन हो रहा था टास्क डाओ से, यहाँ से, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने क्या कर रखा था, इसे लाइव डेटा कर रखा है, राइट। तो गाइज अगर मैं इस वाले टास्क को, मैंने आपको क्या बताई थी गाइज, एक observable class, right. Observable class क्या करती है कि ऑब्जर्वेबल टास्क एक डेटा ऑब्जेक्ट को लेती है, उसके थ्रू क्या करती है, ऑब्जर्व करती है। तो अगर मैं यहाँ पे क्या लूँ, जो हमारा ये टास्क है, जो हमारा क्या है ऑब्जेक्ट है, इसको मैं कर दूं ऑब्जर्व, तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज ऑब्जर्व मेथड यूज कर सकते हैं हम। एंड ऑब्जर्व मेथड के अंदर यहाँ पे कितने पैरामीटर हैं आपके पास, दो पैरामीटर यहाँ पे दिख रहे हैं गाइज। कौन कौन से हैं, एक तो है लाइफ साइकिल ओनर।